दोस्तों, क्या होगा अगर आपके शहर में हजारों की मात्रा में खरगोश घुस आए? ऐसी ही एक जगह जापान में है, जिसको रैबिट आइलैंड कहते हैं। इस छोटे से आइलैंड पर हजारों खरगोश घूमते हैं, पर इसके पीछे का इतिहास जानकर आप चौंक जाएंगे। इस आइलैंड पर World War II के दौरान बहुत सारी सीक्रेट लोकेशन थी, जिसके अंदर केमिकल वेपन्स बनाए जाते थे और उनको चीन के खिलाफ यूज किया जाता था। और क्योंकि ये जगह एक सीक्रेट लोकेशन थी, इसलिए यहाँ पर खरगोश के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया जाता था। फिर World War II खत्म होने के बाद सारी फैक्ट्री को जला दिया गया, पर खरगोश यहीं पर रह गए और आज यह जगह जापान में सबसे ज्यादा फेमस जगह में से एक है। आपकी इस पर क्या राय है, आप कमेंट में जरूर बता सकते हैं और ऐसे ही और जानकारी के लिए आप InsightRise को सब्सक्राइब कर सकते हैं।